नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सुबह छह से दोपहर बारह बजे तक खुलेंगे सरकारी स्कूल। Jharkhand राज्य सरकार ने गर्मी को देखते हुए सरकारी स्कूलों के संचालन के समय में बदलाव किया है। अब गर्मी तक सरकारी स्कूल सुबह छह बजे से दोपहर बारह बजे तक संचालित होंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने बुधवार को इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। दरअसल स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने पूर्व में गर्मी में सरकारी स्कूल को सुबह सात बजे से अपराह्न एक बजे तक संचालित करने का आदेश दिया था। विभिन्न शिक्षक संघ इसका विरोध करते हुए पूर्व की तरह गर्मी तक सुबह साढ़े छः बजे से ग्यारह बजे तक स्कूलों के संचालन की मांग कर रहे थे। हालांकि विभाग ने अभी भी शिक्षक संघों की इस मांग को पूरी तरह लागू नहीं किया है। शिक्षक इंटरनेट मीडिया पर स्कूलों के संचालन की संशोधित अवधि पर भी सवाल उठा रहे हैं। Jharkhand में बारिश, राजधानी Ranchi समेत आसपास के जिलों में गर्मी की तपिश से लोगों का हाल बेहाल है। कई जिलों में हीट वेव की स्थिति बनी है। इसी बीच मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि राजधानी का मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा। वहीं 16 अप्रैल को Jharkhand के पूर्वी हिस्सों में कहीं-कहीं आंशिक बादल छाए रहने के साथ साथ हल्की बारिश की संभावना है। वहीं 17 और 18 को राज्य के पूर्वी हिस्सों में कहीं-कहीं गर्जन के साथ साथ बारिश की संभावना है। हालांकि इन बारिशों का राजधानी के तापमान पर कुछ खास असर बदलाव के संकेत नहीं मिले हैं। राज्य कर्मियों और पेंशनधारियों को तोहफा, महंगाई भत्ता तीन प्रतिशत बढ़ा। Jharkhand की Hemant सोरेन सरकार ने अपने दो लाख राज्य कर्मियों और पेंशनर्स को तोहफा दिया है। कर्मचारियों के महंगाई भत्ता में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी करने के प्रस्ताव पर बुधवार को हुई कैबिनेट की बैठक में मुहर लगा दी गई है। प्रोजेक्ट भवन में हुई बैठक में केंद्र सरकार की तर्ज पर राज्य सरकार के कर्मियों व पेंशनर्स को महंगाई भत्ता बढ़ाने का फैसला हुआ। यह बढ़ोतरी एक जनवरी से लागू की जाएगी। बता दें, अब राज्य कर्मियों का महंगाई भत्ता इकतीस से बढ़कर चौंतीस प्रतिशत हो जाएगा। शिक्षा में सुधार के लिए Jharkhand विधानसभा का होगा विशेष सत्र। Jharkhand में शिक्षा की बेहतरी के लिए राज्य सरकार Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र बुलाएगी। विश्वविद्यालय, स्कूली शिक्षा, उच्च व तकनीकी शिक्षा और मेडिकल कॉलेज से संबंधित अड़चनों का निपटारा सरकार की प्राथमिकता है। Jharkhand विधानसभा का विशेष सत्र बुलाने से पहले अधिकारी नियुक्ति रोस्टर, नियमावली और एक्ट संबंधित तैयारी पूरी कर ले, यह निर्देश मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने दिया है। वे बुधवार को उच्च व तकनीकी शिक्षा विभाग की समीक्षात्मक बैठक कर रहे थे। पीएम सीएम से बात करने का देवघर के पन्नालाल को मिला मौका। पीएम नरेंद्र मोदी ने देवघर रोपवे हादसे में बचाव कार्य में लगे लोगों से विस्तार से बातचीत की। इस दौरान पीएम मोदी ने सेना के जवानों के साथ साथ एनडीआरएफ, आईटीबीपी, स्थानीय प्रशासन, गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे और स्थानीय लोगों से बातचीत कर पूरे घटनाक्रम और बचाव से जुड़ी हर एक पहलू को जाना।
इस मौके पर बच्चे और महिला सहित 22 लोगों को सुरक्षित निकालने में तत्परता दिखाने वाले रोपवे कर्मी पन्नालाल पंजियार से भी बात की। इस पर पीएम मोदी ने उसकी हौसले की तारीफ करते हुए उन्हें बधाई दी। दूसरी ओर बुधवार को ही Jharkhand सीएम Hemant सोरेन ने भी पन्नालाल को सम्मानित करते हुए एक लाख रुपए का चेक दिया है। अनियमितता के खिलाफ भूख हड़ताल पर कस्तूरबा स्कूल की छात्राओं का मामला लीपापोती। गढ़वा जिला अंतर्गत रमकंडा प्रखंड मुख्यालय स्थित कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय में व्याप्त अनियमितता के खिलाफ आक्रोशित छात्राएं इसी सप्ताह जब विद्यालय में ही भूख हड़ताल पर बैठी थी, इसके बावजूद अधिकारियों ने अनियमितता के मामले की जांच करने की बजाय सिर्फ आश्वासन देकर मामले की लीपापोती कर दी है। गुमला में इलाज के अभाव में प्रसव पीड़िता की मौत। गुमला जिला अंतर्गत घाघरा प्रखंड के भैंसब थान गांव में इलाज के अभाव में गर्भवती महिला पूनम देवी की मौत हो गई। गर्भवती महिला ने एक बच्चे को जन्म दी, इसके तुरंत बाद उसकी मौत हुई। महिला की मौत का कारण सहायक लापरवाही और समय पर उसे स्वास्थ्य सुविधा नहीं मिल पाना बताया जा रहा है। गुरुजी स्टूडेंट कार्ड योजना का लाभ इसी सत्र में दिए जाने का निर्देश। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि गुरुजी स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना का क्रियान्वयन इसी शैक्षणिक सत्र से प्रारंभ किया जाए। मुख्यमंत्री के समक्ष विभागीय अधिकारियों द्वारा यह जानकारी दी गई थी कि 15 मई 2022 तक इस योजना के संचालन हेतु नीति एवं दिशा निर्देशित का मंत्रिपरिषद अनुमोदन प्राप्त कर लिया जाएगा। सेवा प्रदात बैंकों का निर्धारण कर एकरारनामा की कार्रवाई जून 2022 तक पूरी कर ली जाएगी। योजना हेतु वेब पोर्टल दिनांक 15 जून 2022 तक तैयार कर लिया जाएगा। बोकारो, गोड्डा एवं जामताड़ा में महिला डिग्री महाविद्यालय का निर्माण। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने बोकारो, गोड्डा एवं जामताड़ा जिला में महिला डिग्री महाविद्यालय के निर्माण किए जाने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि इन तीनों जिले में महिला महाविद्यालय की स्थापना के लिए भूमि चिन्हित करने हेतु संबंधित उपायुक्त के साथ विभागीय पदाधिकारी समन्वय बनाकर निर्माण कार्य को गति दे। बैठक में मुख्यमंत्री के समक्ष जानकारी दी गई कि राज्य में कुल इक्कीस महिला विद्यालय क्रियाशील है। देवघर रोपवे हादसे में 11 लोगों की जान बचाने वाले पन्ना लाल को सीएम ने किया सम्मानित। देवघर डीसी एसपी ने पन्ना लाल को चेक देकर सम्मानित किया है। बता दें, राज्य सरकार की ओर से एक लाख रुपए का चेक देकर सम्मानित किया गया। वहीं सीएम Hemant सोरेन ने पन्ना लाल की जमकर तारीफ भी की। साथ ही कहा कि पन्ना लाल को केंद्र सरकार से भी सम्मानित करने के लिए आग्रह किया जाएगा। बुधवार को राज्य सरकार की ओर से देवघर समाहरणालय में डीसी एसपी ने उन्हें सम्मानित किया। बता दें, देवघर के त्रिकुट रोपवे में वर्ष 2009 से पन्नालाल पंजियारा कार्यरत हैं। पन्नालाल रोपवे हादसे के बाद रेस्क्यू टीम के साथ ट्रॉली में फंसे लोगों को सुरक्षित निकालने में दिन रात लगे रहे।
CBSE tenth twelfth term two admit card जारी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई दसवीं और बारहवीं कक्षा टर्म टू परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिए हैं। छात्रों की सहूलियत के लिए एडमिट कार्ड ऑनलाइन जारी कर दिए गए हैं। संबंधित स्कूल सीबीएसई बोर्ड परीक्षा के एडमिट कार्ड अब आधिकारिक website at the rate C B S E dot G O V dot in से डाउनलोड कर सकते हैं। ये बोर्ड परीक्षा के लिए हॉल टिकट है। सीबीएसई टर्म टू की परीक्षाएँ दोनों कक्षाओं के लिए 26 अप्रैल 2022 से शुरू होगी। लोहरदगा में अशांति फैलाने में स्लीपर सेल का हाथ। लोहरदगा में रामनवमी के अवसर पर हिरही भोक्ता बगीचा में घटी घटना के बाद उत्पन्न स्थिति को सामान्य बनाने के उद्देश्य से अनुमंडल पदाधिकारी अरविंद कुमार लाल ने जिले के प्रबुद्ध लोगों के साथ बैठक की। बता दें, एसडीओ श्री लाल ने पूरी घटना चक्र की जानकारी बैठक में मौजूद लोगों के साथ साझा की। उन्होंने कहा कि लोहरदगा में ऐसी घटनाओं को अंजाम देने के लिए स्लीपर सेल काम कर रहा है। पूरी घटना को अंजाम भी स्लीपर सेल के द्वारा ही दिया गया है। इसकी शुरुआत कुछ दिन पहले ही हुई थी। पीएम मोदी ने सेना से सुनी छियालीस घंटे चले रेस्क्यू की कहानी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Jharkhand में बुधवार शाम को हुए देवघर रोपवे हादसे के बाद बचाव अभियान में शामिल रहे भारतीय वायुसेना, सेना, राष्ट्रीय आपदा मोचन बल, आईटीबीपी और स्थानीय प्रशासन के अधिकारियों तथा सामाजिक संस्थाओं के सदस्यों से बात की। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि आपने तीन दिनों तक चौबीसों घंटे लगकर एक मुश्किल रेस्क्यू ऑपरेशन को पूरा किया और अनेक देशवासियों की जान बचाई है। मैं इसे बाबा बैद्यनाथ जी की कृपा ही मानता हूँ। नवोदय विद्यालय कक्षा छः के एडमिट कार्ड जारी। नवोदय विद्यालय समिति ने कक्षा छः की प्रवेश परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड जारी कर दिया है। नवोदय विद्यालय में कक्षा छः में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा तीस अप्रैल को ली जाएगी। छात्र अपना एडमिट कार्ड नवोदय विद्यालय समिति के आधिकारिक website Navodaya dot G O V dot in पर जाकर हासिल कर सकते हैं। मुखिया उम्मीदवार हैं तो नहीं कर सकेंगे अपनी शक्तियों का प्रयोग। राज्य में पंचायत चुनाव लड़ने वाले वर्तमान मुखिया, उप मुखिया, पंचायत समिति के प्रमुख, उप प्रमुख, जिला परिषद के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष की शक्तियाँ वापस ले ली गई है। अब ये सरकारी सुविधाओं का उपयोग नहीं कर सकेंगे। बता दें, मनरेगा सहित अन्य योजनाओं के भुगतान के लिए चेक नहीं काट सकेंगे और न ही योजना स्वीकृति कर सकेंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। पंचायत चुनाव को लेकर भाजपा ने बनाई रणनीति। Jharkhand में पंचायत चुनाव दलीय आधार पर नहीं हो रहे हैं, इसके बावजूद इसके सभी राजनीतिक दलों ने चुनाव की तैयारियाँ शुरू कर दी है। इसी कड़ी में भाजपा ने बुधवार को प्रदेश मुख्यालय में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर अहम बैठक की। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश की अध्यक्षता में हुई बैठक में यह तय किया गया है कि भले ही राज्य में पंचायत चुनाव दलीय आधार पर न हो रहे हैं, लेकिन भाजपा इस चुनाव को पूरी गंभीरता से लेंगी। बैठक में चुनाव के बाबत पदाधिकारियों को टास्क भी सौंपे गए। बैठक में भाजपा के प्रदेश प्रभारी दिलीप शौकित भी शामिल थे।
Jharkhand में हवाई यात्रा हो सकती है सस्ती। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन केंद्रीय नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया के साथ आयोजित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में शामिल हुए। मुख्यमंत्री से केंद्रीय मंत्री ने एविएशन टरबाइन फ्यूल पर वैट का प्रतिशत कम करने, नागर विमानन मंत्रालय और Ranchi एयरपोर्ट के बीच होने वाले एमओयू को गति देने, देवघर स्थित नवनिर्मित एयरपोर्ट के पहुंच पथ का तेज गति से निर्माण कराने का आग्रह किया है। Jharkhand में 18 को सभी जिलों और 24 को प्रखंडों में कांग्रेस का सम्मेलन। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस कमेटी का संगठन सशक्तिकरण का अभियान शुरू हो चुका है। 18 अप्रैल को सभी जिलों में कांग्रेस का संवाद कार्यक्रम होगा, जबकि 24 अप्रैल को राज्य के सभी प्रखंडों में पार्टी के पदाधिकारियों का प्रतिनिधि सम्मेलन होगा। इसकी जानकारी कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता राजीव रंजन प्रसाद ने दी। उन्होंने बताया कि गठबंधन सशक्तिकरण अभियान के तहत एक कार्यक्रम किए जाएंगे। इसकी सफलता के लिए जिलावार संयोजक, समन्वयक और सह समन्वयक भी मनोनीत किए गए हैं। पॉलिटेक्निक एवं इंजीनियरिंग कॉलेज की नियुक्ति नियमावली जल्द बनाए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि उत्कृष्ट मानव संसाधन तैयार करने के उद्देश्य को पूरा करने के लिए राज्य में युवाओं को गुणवत्ता युक्त उच्च एवं तकनीकी शिक्षा प्रदान करना हमारी प्राथमिकता है। क्वालिटी हाउस एजुकेशन के लिए अधिकारी ऐसा पुख्ता मैकेनिज्म तैयार करे जिससे सभी मापदंडों का प्रभावी पालन सुनिश्चित हो सके। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में स्थापित पॉलिटेक्निक कॉलेज सहित अन्य उच्च तकनीकी शिक्षण संस्थानों का नियमित निरीक्षण करें। पॉलिटेक्निक कॉलेज सहित अन्य राजकीय कॉलेजों में व्यवस्थाओं को सुदृढ़ रखने के लिए रिक्त पदों पर भर्ती एवं प्रोन्नति के कार्यवाही को गति दे। कोडरमा के डोम चांच में शव मिलने से हंगामा। कोडरमा के डोम चांच थाना क्षेत्र के सपही निवासी 60 वर्षीय अर्जुन साव पिता स्वर्गीय मंगरा साव का शव बुधवार दोपहर को नीरू पहाड़ी सपही मुख्य मार्ग स्थित अम्बादा जंगल से बरामद हुआ। आरोप है कि अर्जुन को बुधवार की सुबह करीब चार बजे पुलिस ने उसे उठाया था। बाद में पुलिस ने उसकी जमकर पिटाई की, जिससे उसकी मौत हो गई। अब एक साथ दो डिग्री ले सकेंगे छात्र। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने छात्रों को बड़ी खुशखबरी दी है। अब छात्र एक समय में एक साथ दो डिग्री ले सकेंगे। इसके तहत दो डिग्री कॉलेज में एडमिशन और एक साथ दो दो विषयों में ऑनर्स डिग्री ली जा सकती है। एनईपी 2020 में की गई व्यवस्था के तहत टू डिग्री स्कीम को लागू किया जा रहा है। कोरोना प्रोत्साहन राशि वितरण में धांधली। पूर्व मंत्री सह विधायक सरजू राय ने एक बार फिर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के विरुद्ध अनियमितता के आरोप लगाए हैं। इस बार उन्होंने स्वास्थ्य मंत्री पर गलत ढंग से अपने वैसे कर्मियों को भी कोरोना प्रोत्साहन के रूप में एक माह का अतिरिक्त वेतन दिलाने का आरोप लगाया है, जो इस लाभ के लिए पात्रता नहीं रखते थे। इसे लेकर उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखा है, जिसमें उन्होंने स्वास्थ्य मंत्री के विरुद्ध कार्रवाई की मांग भी की है।
पंचायत चुनाव धांधली रोकने के लिए कंट्रोल रूम का नंबर जारी। राज्य निर्वाचन आयोग पंचायत चुनाव में धन बल के प्रयोग को रोकने तथा आदर्श आचार संहिता के अनुपालन को लेकर गंभीर है। चुनाव में आदर्श आचार संहिता का अनुपालन सख्ती से हो तथा किसी पर चुनाव डालने या नहीं डालने को लेकर दबाव नहीं बनाया जा सके। किसी मतदाता को खास उम्मीदवार के पक्ष में मतदान करने के लिए बाध्य नहीं किया जा सके, इसके लिए राज्य स्तर पर कंट्रोल रूम स्थापित किया गया है। बता दें, जीरो छः सौ इक्यावन बाईस अस्सी दो सौ सतासी पर भी शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। आदिवासी के हितैषी नहीं है सीएम Hemant, जयराम महतो। इंदकाटा गांव के मोरांग टाण मैदान में मंगलवार की शाम झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति चक्रधरपुर का महाजुटान कार्यक्रम आयोजित हुआ, जहां पर खतियान आधारित स्थानीय और नियोजन नीति के लिए हुंकार भरी गई। कार्यक्रम के मुख्य वक्ता और कोयलारी से आए युवा नेता टाइगर जयराम महतो थे। उन्होंने झारखंडी हितों को लेकर अपनी बात को रखी। उन्होंने कहा कि अट्ठासी सालों के संघर्ष के बाद हमें अलग Jharkhand मिला है। उन्नीस सौ बारह में पहली बार Jharkhand को अलग करने की गूंज उठी थी। अट्ठासी हजार लोगों ने बलिदान दिया, तब जाकर Jharkhand मिला। अब हम सभी को झारखंडी कैसे मान ले? जिस तरह बंगाल में रहने वाले हर व्यक्ति बंगाली नहीं, बिहार में रहने वाले हर व्यक्ति बिहारी नहीं, उसी प्रकार Jharkhand में रहने वाला हर व्यक्ति झारखंडी कैसे हो सकता है? आज इसी न्याय के लिए लड़ने के लिए कोयला नगरी से आवाज़ बुलंद हुआ था। कोरोना के एक्सी वेरिएंट से हड़कंप। देश में कोरोना एक बार फिर से चौथी लहर के साथ लौट रहा है। यह सवाल हम सबको परेशान कर रहा है। इसकी बड़ी वजह यह है कि अब तक कोरोना वायरस के मिले ओमिक्रॉन, डेल्टा, बी ए टू से बहुत अलग और अधिक ताकतवर, सबसे अधिक तेजी से फैलने वाला एक्स ई वेरिएंट यहाँ पहुँच गया है। बता दें, यह गुजरात में नवासी प्रतिशत, हरियाणा में पचास प्रतिशत और दिल्ली में छब्बीस प्रतिशत तक कोरोना वायरस संक्रमण के मामले महज एक हफ्ते में बढ़े हैं। हालांकि कोरोना से होने वाली मौत कम हुई है। इधर एशिया और यूरोप समेत दुनिया के कई देशों में कोरोना की चौथी लहर आने की पुष्टि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने की है। धन्यवाद। ऐसे में आप हमें बताएं कि कोरोना के चौथी लहर एक्सी वेरिएंट के बचाव से आप कितना सतर्क हैं। क्या Jharkhand में भी कोरोना की चौथी लहर आ सकता है या नहीं? हमें आप कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.